गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आपकी हिंदी की टीचर, आपकी क्लास सिक्स की व्याकरण शिल्पी का चौथा अध्याय आपको पढ़ाने जा रही हूँ, जो कि है शब्द विचार, शब्द और उनका वर्गीकरण। शब्द मीन्स वर्ड। देखिए और पढ़िए। ये आपको दिखाई दे रहा है, ये है पहाड़ों के बीच से निकल रहा है झरना। दूसरे चित्र में आपको दिखाई दे रहा है मटर और तीसरे में है ये रेल। तो ये कुछ वर्णों से मिलकर की ये शब्द बना है झरना। ये जो है झा, आ, रा, आ, ना और बड़ा आ, इन वर्गों से मिलकर की शब्द बना है झरना। उसी प्रकार मटर भी कई वर्गों से मिलकर, वर्णों से मिलकर बना है और रेल भी कई वर्णों से मिलकर बना है। बच्चों, आपने देखा कि चित्रों के नीचे दिए शब्द झरना, मटर और रेल विभिन्न वर्णों के मेल से बने हैं। आप पढ़ चुके हैं कि वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं, परंतु वर्णों के मेल से बने शब्द का अर्थ अवश्य होना चाहिए, वही सार्थक, अर्थात वह सार्थक होना चाहिए। मतलब यह है कि वर्णों के मेल से बना शब्द, प्रत्येक शब्द का कोई ना कोई अर्थ जरूर होता है। तो जब तक उसका अर्थ सही ना निकले, सार्थक ना हो, जब तक वो शब्द है ही नहीं। वर्णों का मेल जब तक सार्थक ना हो, जब तक वो सही शब्द है ही नहीं। अतएव वर्णों के सार्थक समूह को ही शब्द कहते हैं। प्रत्येक शब्द वर्णों के मेल से ही बनता है। शब्दों का अर्थ अवश्य होता है। शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं और वाक्यों के प्रयोग होने पर शब्द पद कहलाते हैं। शब्दों का वर्गीकरण विभिन्न आधारों पर हिंदी भाषा के चार भागों में बांटा गया है। शब्दों को वो कौन-कौन से हैं? स्रोत के आधार पर, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर और प्रयोग के आधार पर। स्रोत के आधार पर, स्रोत अथवा उत्पत्ति के आधार पर शब्दों को निम्न निम्न प्रकार से चार भेद हैं। वो कौन-कौन से हैं? तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द और विदेशी शब्द। तत्सम शब्द, तत्सम शब्द तत् प्लस सम दो शब्दों के मेल से बना है। तत् यानी उसके, सम में समान अर्थात उसके समान। संस्कृत के वे शब्द जो अपने मूल रूप से हिंदी में प्रयोग होते हैं उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे क्षेत्र, ग्रह, सूर्य, सर्प, अग्नि, इस प्रकार से। तद्भव, तद्भव शब्द है तद प्लस भव, दो शब्दों के मेल से बना है। तद मीन्स उससे, भव मीन्स होना, अर्थात संस्कृत भाषा में होने वाला। संस्कृत भाषा के वे शब्द जो कुछ रूप परिवर्तन के साथ हिंदी में प्रयोग में होने लगे हैं, वो कौन कौन से हैं? खेत, घर, सूरज, सांप, आग, इस प्रकार। तत्सम और तद्भव शब्दों के कुछ अन्य उदाहरण। तत्सम शब्द ये है ग्राम, तद्भव हो गया गांव, तत्सम चंद्र, तद्भव चांद। इस प्रकार से ये आपके जो चित्र में देख दे, दे रखे हैं तत्सम शब्द और तद्भव, इसी प्रकार से ये दे रखे हैं। तो इनको आप एक बार देखिए और याद करिए, पढ़िए इन्हें। तेजस शब्द देश प्लस जा यानी देश में जन्मा। जो शब्द देश के विभिन्न प्रदेशों में प्रचलित बोलचाल की भाषा से हिंदी में आए हैं उन्हें तेजस शब्द कहते हैं। जैसे पगड़ी, थैला, चारपाई, डिबिया, जूता, लोटा आदि। मीन्स शब्द देश के विभिन्न प्रदेशों में, जो हमारे ये प्रदेश हैं, जैसे उत्तर प्रदेश है, राजस्थान है, इनके कुछ दैनिक बोलचाल में कुछ शब्दों का प्रयोग किया गया है तो उन्हें क्या कहते हैं? देशज शब्द, देशज शब्द। चौथा है विदेशी शब्द। विभिन्न विदेशी भाषाओं में आकर हिंदी में प्रयोग होने वाले शब्द विदेशी शब्द कहलाते हैं। वो कौन कौन से हैं? नॉर्मली हमारी भाषा में बोले जाते हैं स्कूल, रेडियो, दुकान, चाकू, कमीज आदि। कुछ अन्य विदेशी शब्दों के उदाहरण, अंग्रेजी शब्द के उदाहरण doctor, machine, station, gas, school bus, train आदि। फिल्म, कोर्ट, इंजीनियर इस प्रकार से हैं। अरबी शब्द हासिल, बाजार, औरत, हवालात, मरीज, साबित, ये इस प्रकार से आपके दिए गए हैं। भारत फारसी शब्द जमीन, आसमान, अफसोस, सरदार, नमक, खजाना, ये दिए गए हैं। पुर्तगाली शब्द आलू, गोभी, तौलिया, साबुन, अलमारी, कमरा, चाबी, ये हैं। यह भी जानिए, हिंदी भाषा में कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग किया गया है जो दो भाषाओं के मेल से बनते हैं, जिसे संकर शब्द कहते हैं। ये संकर शब्द है वर्षगांठ। वर्ष संस्कृत का शब्द है और गांठ हिंदी का। तो ये दो भाषाओं को मिलाकर बने हैं, संस्कृत और हिंदी।
सजा प्राप्त, सजा फारसी का शब्द है, प्राप्त संस्कृत का, तो ये फारसी और संस्कृत को मिलाकर बना है इस प्रकार से। संकर शब्द ये है किताब घर, टिकट घर और भाषाएँ हैं, किताब फारसी की है और घर हिंदी का है, तो ये हो गया किताब घर। ये भी दो भाषाओं को मिलाकर है। टिकट अंग्रेजी का शब्द है और घर हिंदी का शब्द है, तो ये भी दो भाषाओं को मिलाकर बनाया है। इसका कहने का मतलब ये है कि जिन दो भाषाओं के मेल से जो शब्द बनता है उसे संकर शब्द कहते हैं। रचना के आधार पर, रचना के आधार पर शब्दों को निम्न निम्नलिखित तीन भेद हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द शब्द और योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द किसी विशेष अर्थ के प्रयोग होने वाले ऐसे शब्द जिनका सार्थक खंड नहीं किया जा सकते सके उसे कहते हैं रूढ़ शब्द। पिता, पत्ता, दीपक, बिस्तर, इस प्रकार से हैं ये। यौगिक शब्द, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं उन्हें यौगिक शब्द कहते हैं। राष्ट्रपति, राष्ट्र प्लस पति, राजमहल, राज प्लस महल, इस प्रकार से ये आपके दिए गए हैं किताब में, वो आप एक बार से देखना और इन्हें पढ़ना। योग रूढ़ शब्द, ऐसे यौगिक शब्द जिनका अर्थ किसी विशेष अर्थ में से होता है, योग रूढ़ शब्द ये दिए गए हैं। ये सब योग रूढ़ शब्द दिए गए हैं। चतुर्भुज, चतुर प्लस भुज अर्थात चार भुजाओं वाला, वो कौन है? विष्णु। तो ये इस प्रकार से जिसका पूरा शब्द जिसका प्रयोग किसी विशेष अर्थ के लिए किया जाए तो वो जैसे चार भुजाओं वाला हो गया विष्णु। ऐसी वीणा को हाथ में जिन्होंने ले रखा है सरस्वती वीणा, वीणा पाणी, वीणा प्लस पाणी अर्थात वीणा के जिनके हाथ में है। इस प्रकार से अर्थ के आधार पर शब्दों को निम्नलिखित दो भागों में बांटा गया है, सार्थक शब्द और निरर्थक। सार्थक शब्द वे शब्द जिनका कुछ अर्थ निकलता हो उसे कहते हैं सार्थक शब्द, और निरर्थक शब्द वे शब्द जिनका कोई अर्थ नहीं निकलता वे निरर्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे किट, खट, जू, मतलब जो कोई शब्द ही नहीं है, ऐसे उल्टे जोड़ के वर्णों को बना दिए हैं। याद रखिए, कई बार जब वाक्यों के निरर्थक शब्दों का प्रयोग करते हैं तो वे सार्थक बन जाते हैं। जैसे खट निरर्थक शब्द है, परंतु खट खट मत करो, यह वाक्य खट शब्द जो है सार्थक बन गया इस प्रकार से।
व्याकरण में केवल सार्थक शब्दों का ही अध्ययन किया गया है। अर्थ के आधार पर सार्थक शब्दों को निम्नलिखित भागों में वर्गीकरण किया गया है, वो है एकार्थी शब्द। जिन शब्दों का एक ही अर्थ हो वो एकार्थी शब्द होते हैं, जैसे शस्त्र, अपराध, पाप, अनुराग, पूजा, पति, मित्र, इस प्रकार से। अनेकार्थी शब्द, जिन शब्दों का एक से अधिक अर्थ होते हैं उन्हें अनेकार्थी शब्द कहते हैं, जैसे अतिथि, अर्थ भी निकल रहा है इसका मेहमान, यात्री, अग्नि, उत्तर, दिशा, जवाब। शब्द कर, मधु, अर्थ निकल रहा है कर का निकल रहा है हाथ, टैक्स, सूढ़। मधु का शहर, शराब, बसंत ऋतु। पर्यायवाची शब्द, जिन शब्दों के अर्थ समान होते हैं उन्हें पर्यायवाची अथवा समानार्थी शब्द कहते हैं। जिन शब्दों के अर्थ समान होते हैं, जैसे शब्द है आंख, तो पर्यायवाची हो गया नेत्र, नयन, लोचन, चक्षु, इस प्रकार। मेघ का घन, बादल, नीरद, जलधर, इसी प्रकार से ये शब्द दिए गए हैं और ये पर्यायवाची दिए गए हैं, तो इन्हें एक बार देखना। विलोम शब्द, वे शब्द जो एक दूसरे का उल्टा या विपरीत अर्थ देते हैं उन्हें विलोम शब्द अर्थात विपरीतार्थ शब्द कहते हैं। जैसे शब्द आकाश का विलोम का मतलब होता है विपरीत, मीन्स उल्टा, ठीक है। विलोम का अर्थ होता है उल्टा। आकाश का हो गया पाताल, उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण, अच्छा का बुरा, छोटा का बड़ा, इस प्रकार से। विशेष उप, उपयुक्त सभी प्रकार के शब्दों को विस्तार में अध्ययन अगले अध्याय अध्यायों में करेंगे, ठीक है। अब है प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर है दो भेद हैं इसके भी, प्रयोग के आधार पर भी, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द जो शब्द जिनके रूप में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण विकार उत्पन्न, विकार या परिवर्तन होता है, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। तो ये क्या है? विकारी शब्द। विशेष, इनके विषय में आप अगले अध्यायों में आप विस्तार से पढ़ेंगे। अविकारी शब्द, वे शब्द जिनके रूप में लिंग, वचन, कारण आदि का कारण कोई भी विकार या परिवर्तन नहीं होता, जैसे क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक, इस प्रकार से। इसके, इनके बारे में भी आप अगले अध्यायों में विस्तार से पढ़ेंगे। आओ एक बार बच्चों फिर से दोहराते हैं। वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। विभिन्न आधारों पर शब्दों को चार वर्गों में बांटा गया है: स्रोत के आधार पर, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर और प्रयोग के आधार पर। स्रोत तथा उत्पत्ति स्रोत अथवा उत्पत्ति के आधार पर शब्दों को चार भेद हैं उसके क्या नाम है शब्दों के? तत्सम शब्द, तद्भव, देजस और विदेशी। रचना के आधार पर शब्दों को तीन भेद है, रूढ़ शब्द, यौगिक और योग रूप शब्द, रूढ़ शब्द। अर्थ के आधार पर शब्दों में के दो भेद हैं, सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। प्रयोग के आधार पर शब्द को के दो भेद हैं, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। आपके बच्चों, इस प्रकार से ये इस अध्याय में यही सब बताया गया है। और आपके प्रश्न उत्तर हैं, जो भी हैं ये प्रश्न उत्तर, वो आपके आपके साप्ताहिक गृह कार्य में बता दिए जाएँगे, दे दिए जाएँगे। धन्यवाद।